Hello students, welcome to concept classes. और आज के क्लास में हम DNA और जीन के कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, राइट? तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं DNA. तो देखो DNA क्या है और कहाँ पे होता है, इसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ सबसे पहले। तो देखो ये हमारा है सेल, क्लियर? और सेल के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस। और इस न्यूक्लियस के अंदर जो fine thread like entangle structure होता है ना, ये हमारा जेनेटिक मटेरियल है जो कि हमारा है DNA. क्लियर? अब देखो DNA एक मैक्रोमोलिक्यूल है, तो इसको हम मैक्रोमोलिक्यूल क्यों बोलते हैं? मैक्रो मीन्स लार्ज, ओके। तो ये बहुत ही लार्जर मॉलिक्यूल होते हैं। आप uh, कुछ ऐसे समझो कि अगर ये जो ह्यूमन uh, के सेल हैं, तो ह्यूमन बॉडी में ईच एंड एवरी सेल की अगर हम बात करें, हर एक सेल के अंदर क्या होता है, जो न्यूक्लियस है उसके अंदर ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है DNA, अगर हम इसको बाहर निकालते हैं और मेज़र करते हैं ना, तो इसकी जो लेंथ आती है वो अप्रॉक्सीमेट आती है टू मीटर्स की। और ये जो न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस का जो डायमीटर होता है that is only six micrometers. तो अब आप इमेजिन करो, एक टू मीटर लंबे थ्रेड को एक सिक्स माइक्रोमीटर डायमीटर का जो स्पीयर है, मतलब उसके अंदर इसको पैक होना है, ठीक है, अपने आप को एकोमोडेट करना है। तो इसलिए क्या होता है, ये जो लंबा थ्रेड होता है ना, ये कॉइल होके इसके अंदर, न्यूक्लियस के अंदर अपने आप को अकोमोडेट करता है। और इसी DNA के अंदर हमारे जितने भी जेनेटिक इंफॉर्मेशंस होते हैं वो स्टोर्ड होते हैं। तो अभी हम इसी DNA के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे कि इसके अंदर क्या होते हैं, राइट। तो देखो यहाँ से हमने इस थ्रेड को निकाला, ठीक। अब मैं इसको कर रही हूँ जूम। तो जूम करने के बाद हमें ये कैसा दिखेगा, तो ये हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो देखो जब हमने DNA और जो थ्रेड लाइक DNA था न्यूक्लियस के अंदर, उसको हमने बाहर निकाला, बाहर निकाल के हम उसको जूम कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हमने जूम इन किया तो हमें कुछ वो इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाई देगा। इसको हम बोलते हैं double helical structure of DNA. This is this is a double helix, right. तो ये डबल हेलिक्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखो, ये जो हमारा DNA है ना, इसमें दो स्ट्रैंड्स होते हैं, ठीक है। एक स्ट्रैंड आप ये देख रहे हो, इस तरीके से ये कॉइल हुआ है, और ये दूसरा स्ट्रैंड है। तो यहाँ पे दो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स होते हैं, और ये दो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स क्या होते हैं, ये इस तरीके से ट्विस्टेड होते हैं, एक के ऊपर एक रोल करके इस तरीके से ये रहते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं डबल हेलिक्स या फिर डबल हेलिकल स्ट्रक्चर। सो ये जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है DNA का, इसको डिस्कवर किया था हमारे साइंटिस्ट वॉटसन एंड क्रिक ने, जिसके लिए उनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था, राइट।
तो अब हम क्या करेंगे, ये जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, तो आप देखो इसमें दो स्ट्रैंड है, ठीक है, ये आपका एक स्ट्रैंड जा रहा है और ये आपका दूसरा स्ट्रैंड है। तो अब हम इन दोनों स्ट्रैंड में से एक स्ट्रैंड को बाहर निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे? तो देखो हमने निकाल लिया, ये हमने एक स्ट्रैंड को अलग कर दिया, क्लियर। तो ये दोनों स्ट्रैंड में से ये वाले स्ट्रैंड को हमने उठा के यहाँ पे अलग करके रख दिया। अब देखते हैं ये जो स्ट्रैंड है, इस स्ट्रैंड में से हम एक छोटा सा पोर्शन लेते हैं। लेट सपोज हमने क्या किया, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, अब हमने इसको बाहर निकालना है। बाहर निकाल के हम इसको कर देंगे सीधा। कैसे, ये देखो, राइट। तो ये डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में से एक सिंगल हेलिक्स को हमने बाहर निकाला और इसमें से एक छोटा सा पोर्शन हमने लिया आगे स्टडी करने के लिए। तो अब हम इतने पोर्शन को हम जूम इन कर रहे हैं और इसको हमने कर दिया बिल्कुल स्ट्रेट। तो अब देखो इसमें हमें क्या दिख रहा है। आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको ये दिखेगा कि यहाँ पे कुछ सिमिलर टाइप के यूनिट्स देखो कंटिन्यू हो रहे हैं, है ना। सिर्फ यहाँ पे एक कलर आपको डिफरेंट दिख रहा है, बट ये जो यूनिट्स है ये सिमिलर टाइप के ही आपको दिख रहे हैं, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से एक पोर्शन फिर और ले लेते हैं जूम इन करके। सपोज मैंने ये वाला पोर्शन ले लिया, ठीक है। अब इस पोर्शन को हम देखेंगे तो हमें इसमें क्या दिख रहा है, हमें कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे क्या है, ये है एक फॉस्फेट ग्रुप, ये एक, अ, शुगर मॉलिक्यूल है और ये एक बेस है। तो देखो यहाँ पे, अ, ये लिख दिया मैंने, ये है फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है, ये एक शुगर मॉलिक्यूल है और एक नाइट्रोजनस बेस है। तो जो फॉस्फेट मॉलिक्यूल है वो फॉस्फेट, अ, बॉन्डेड है किसके साथ, इस शुगर के साथ। ये जो शुगर है ये एक पेंटोज शुगर है। पेंटोज का मतलब होता है फाइव कार्बन, आप यहाँ पे काउंट कर सकते हो one two three four and five, ठीक है। ये एक पेंटोज शुगर है और शुगर बॉन्डेड है किसके साथ, इस नाइट्रोजनस बेस के साथ। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर हमें दिख रहा है इसी को हम बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। ये हमारा हो गया न्यूक्लियोटाइड। दैट मीन्स न्यूक्लियोटाइड में क्या होता है, nucleotide is consisting of a phosphate group bonded to a sugar group and that sugar group is bonded to, bonded to a, a nitrogenous base. That means अब ये जो हम एक पॉली, ये जो हम सिंगल स्ट्रैंड देख रहे थे ना, तो यहाँ पे जितने भी आपको अब ये दिख रहे यूनिट्स, ये यूनिट क्या है ये हम समझ गए। ये जो यूनिट है हमारा ये है डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड्स। तो यहाँ पे जितने भी न्यूक्लियोटाइड्स हैं सारे न्यूक्लियोटाइड्स में फॉस्फेट और ये हमारा जो शुगर है ये तो कॉमन रहेगा, ठीक है। नाइट्रोजनस बेस सब में है, बट ये नाइट्रोजनस बेस थोड़ा सा वेरी करेगा क्योंकि नाइट्रोजनस बेस टोटल फोर टाइप्स के होते हैं जो डीएनए में पाए जाते हैं। तो जो हमारे नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं वो डीएनए में फोर टाइप्स के नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं। वो क्या है, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है adenine, thiamine, guanine and cytosine. तो ये एब्रीवेशन है जो हम यूज़ करते हैं इन बेसिस को रिप्रेजेंट करने के लिए, राइट। अब देखो ये जो हमारा सीक्वेंस बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे फॉस्फेट और शुगर इस सब में कॉमन है, बट ये जो आपको बेसिस दिख रहे हैं ये इन चारों में से कोई भी बेस हो सकता है। तो ये था हमारा न्यूक्लियोटाइड। अब हमें ये पता चल गया कि इस ये जो हमारा हेलिक्स है इसके अंदर ऐसे बहुत सारे इस तरीके के बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ठीक है। तो ये जो सारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं ये आपस में कैसे कनेक्ट हुए हैं हम ये देखते हैं। तो अब आप यहाँ पे देखो, ठीक है, ये एक न्यूक्लियोटाइड है जिसमें फॉस्फेट है, शुगर है और एक बेस है। सिमिलरली ये एक और न्यूक्लियोटाइड है जिसमें भी सेम फॉस्फेट है, शुगर है, बट एक कोई डिफरेंट हमारा ये बेस है, राइट। तो इस तरीके से एक जो शुगर है हमारे एक न्यूक्लियोटाइड का, ये फॉस्फेट के साथ बॉन्ड फॉर्म करता है। सिमिलरली इसके नीचे और भी इस तरीके के न्यूक्लियोटाइड्स होंगे, तो ये शुगर और फॉस्फेट के बीच में बॉन्ड फॉर्म होता है और इस तरीके से क्या होता है, हमारा एक पॉलीमर फॉर्म हो जाता है। ये देखो, है ना, ये हमारा पॉलीमर इस तरीके से फॉर्म हो गया। दिस इज, ये जो येलो वाला पोर्शन दिख रहा है ये आपका शुगर है, सॉरी फॉस्फेट है, फॉस्फेट ग्रुप है, ये शुगर है। फिर अगेन फॉस्फेट आया, फिर शुगर आया, तो इस तरीके से एक बैकबोन बनता जाता है। ये जो शुगर फॉस्फेट बैकबोन आप इस स्ट्रैंड में देख रहे हो, ये हमारे हेलिकल स्ट्रक्चर में ये जो हमें रिबन लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है दोनों स्ट्रैंड्स का, ये यही वाला शुगर फॉस्फेट बैकबोन है, राइट। तो जब हम ये सिंगल स्ट्रैंड को आप देख रहे हो, है ना, तो इस सिंगल स्ट्रैंड में आप देखोगे कि जितने भी बेसेस हैं <clears throat> वो आपके एक आ, मतलब एक साइड में ही अटैच्ड हैं, क्लियर। अब इसी तरीके के एक कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड को भी अगर हम लाइन अप कर दें इसके साथ, इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो ये कुछ हमें इस तरीके से दिखेगा। तो ये देखो यहाँ पे ये एक स्ट्रैंड था और इसके कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड को भी हमने यहाँ पे लाइन अप कर दिया। अब इस कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड और आ, मतलब इन दोनों स्ट्रैंड में जो बेसिस हैं, इन बेसिस का फेस देखो ऑपोजिट है, क्लियर। तो अब आपको ये समझना है कि ये जो बेसिस है ये आपस में कैसे कंबाइन होते हैं, कैसे पेयर अप होते हैं, जिसकी वजह से ये पूरे हेलिकल स्ट्रक्चर को होल्ड करके रखता है, ठीक है। तो आओ देखते हैं। अब देखो यहाँ पे जिसके अगेंस्ट, ठीक है, जैसे ये एक बेस है, ये भी एक बेस है ऑपोजिट स्ट्रैंड का, तो इन दोनों के बीच में क्या होगी, पेयरिंग होगी। लेकिन ये जो पेयरिंग होती है इसको हम बोलते हैं complementary base pairing. That means जितने हमारे बेसेस हैं, हमारे पास चार बेसेस थे, right, adenine, guanine, thymine and cytosine. तो यहाँ पे एडेनिन हमेशा थायमीन को कॉम्प्लीमेंट करता है और गुआनिन करता है किसको, साइटोसिन को। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस होते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे कितने बेसिस फॉर्म हो सकते हैं, जो पॉसिबिलिटी है वो हमारी इस तरीके के चार बेसिस फॉर्म हो सकते हैं, राइट। अब ये देखो adenine, thymine, thymine, adenine, cytosine, guanine and guanine, cytosine. तो ये है कॉम्प्लीमेंट्री बेस और इसको हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि सिर्फ कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस ही आपस में पेयर हो सकते हैं। तो बेसिस के बीच में जो पेयरिंग होती है, जो बॉन्ड फॉर्म होता है, that is a simple hydrogen bond, ठीक है। लेकिन जब एडेनिन और थायामिन के बीच में बॉन्ड फॉर्म होता है तो that is double bond always, और जब हमारे गुआनिन और साइटोसिन के बीच में बॉन्ड फॉर्म होता है तो that is always a triple bond. तो आओ अब देखते हैं कि, अ, ये जो मैंने DNA स्ट्रैंड लिया है इसके कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड कैसे क्या होगा, राइट। तो देखो यहाँ पे एडेनिन है तो एडेनिन किसको कॉम्प्लीमेंट करेगा, थायामीन को। गुआनिन करेगा साइटोसिन को, again thymine is with adenine, guanine with cytosine, then cytosine again with guanine, then this, uh, with adenine, adenine and this, uh, is with thymine and C with guanine, right. तो आ जाओ अब हम देखते हैं कि जीन क्या है, राइट। देखो सबसे पहले मैं एक DNA स्ट्रैंड बना रही हूँ, सी, राइट। अब इस स्ट्रैंड में, अ, A is adenine, गुआ-, uh, guanine, thymine, guanine, cytosine and thymine. अब यहाँ पे क्या होता है, देखो ये जो सीक्वेंस है तो यहाँ पे कॉन्जिक्यूटिव हमारे जो तीन बेसिस होते हैं, कॉन्जिक्यूटिव थ्री बेसिस, मतलब आपका हो गया जैसे यहाँ पे ये, राइट। इसको हम क्या बोलते हैं, this is known as a triplet, clear. तो ए जी टी सिमिलरली यहाँ पे ये एक ट्रिपलेट फॉर्म करता है, ये एक ट्रिपलेट फॉर्म करता है, और जितना लंबा ये स्ट्रैंड होगा उसी तरीके से ये ट्रिपलेट्स फॉर्म होते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर सीक्वेंस होता है बेसिस का, तो ये क्या करते हैं, पर्टिकुलर प्रोटीन को कोड करते हैं और वो प्रोटीन हमारे कैरेक्टर्स को डिसाइड करता है। तो इसी को हम बोलते हैं genes.
तो अब हम देख लेते हैं कि ये कोडिंग कैसे होती है, प्रोटीन कैसे फॉर्म होता है। देखो, तो मैंने यहाँ पे एक लॉन्ग स्ट्रैंड लिया है DNA का, जिसमें बहुत सारे नाइट्रोजनस बेसिस हैं, और मैंने देखो ये ग्रीन बॉक्स में मैंने ट्रिपलेट्स भी फॉर्म कर दिए हैं, राइट। तो होता क्या है कि ये जो डिफरेंट ट्रिपलेट्स होते हैं ना, ये एक अमीनो एसिड को कोड करते हैं। जैसे ए टी सी, सपोज इसने कोड किया एक अमीनो एसिड को, राइट। फिर ये गुआनिन, साइटोसिन, थायमिन, देखो ये सीक्वेंस चेंज हो गया तो ये एक और अमीनो एसिड को कोड कर दिया। अब यहाँ पे सेम चीज़ देखो रिपीट हो गया, A T C A T C, तो ये फिर वही सेम अमीनो एसिड को कोड करेगा। फिर यहाँ पे चेंज हो गया तो ये किसी दूसरे अमीनो एसिड को कोड करेगा। सिमिलरली यहाँ पे एक और अमीनो एसिड की कोडिंग हो जाएगी लाइक दिस, ठीक है। तो जितने भी ट्रिपलेट्स होते हैं वो अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड को कोड करते हैं, राइट। अब क्या होता है, ये जो अमीनो एसिड्स हैं ये इसी सीक्वेंस में इस तरीके से ये कनेक्ट होते हैं, और अमीनो एसिड्स कनेक्ट होके क्या फॉर्म करेंगे, ये फॉर्म करेंगे हमारे प्रोटीन। तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग क्या होता है, ये प्रोटीन का शेप भी चेंज हो जाता है। तो ये जो अमीनो एसिड्स हैं ये जो चेन फॉर्म करेगा, तो ये जो प्रोटीन फॉर्म हो रहा है इनमें से इसी सीक्वेंस में एडअप होंगे और इस शेप का प्रोटीन आएगा, राइट। सो जितने भी हमारे ये ट्रिपलेट्स जो कोडिंग करते हैं उन कोडिंग के अकॉर्डिंग ही हमारा ये प्रोटीन फॉर्म होता है, और डिफरेंट शेप के प्रोटीन होते हैं और इन प्रोटीन का अपने शेप के अकॉर्डिंग वो डिफरेंट फंक्शंस प्रोवाइड करते हैं। सो आई होप कि आज की क्लास में आप ये समझ गए हो कि DNA क्या है और जीन क्या है। तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।